अगर आपको suzuki का कोई भी प्रोडक्ट लेना है तो विजिट ROHINI SUZUKI Mangol Puri। चलिए अंदर चलते हैं।
Welcome back to my YouTube channel. तो मैं वापस आ गया हूँ एक और नई वीडियो के साथ और आज की वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूँ Suzuki Access 125 BS6। तो इसको रिव्यू करने के लिए मैं आया हूँ Mangol Puri ROHINI SUZUKI। Complete address मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा और नंबर भी दे दूँगा आपको शोरूम का। तो स्टार्ट करते हैं गाड़ी का रिव्यू।
तो स्टार्ट करते हैं फ्रंट लुक से। फ्रंट लुक में सबसे पहले अपनी नज़र पड़ती है हेडलाइट पर। हेडलाइट का look same as it is है, बट अंदर की बीम है जो कंपनी ने वो चेंज कर दी है, वो एलईडी कर दी है। ऊपर वाला लो बीम है, नीचे वाला हाई बीम है और क्रोम फिनिश दे दी ऊपर। ये प्लास्टिक वाइजर है इसका, ईबीएस प्लास्टिक यूज़ किया कंपनी ने। फ्रंट में suzuki की ब्रांडिंग मिल जाती है आपको और इसकी फ्रंट का पैनल काफ़ी ग्लॉसी है और ये भी प्लास्टिक है। ये भी आपके साइड इंडिकेटर्स और ये पार्किंग लाइट्स है और इसके ऊपर के पैनल भी प्लास्टिक है। अप्रॉक्सीमेटली पूरी access ये प्लास्टिक है, बट ये मडगार्ड आपका मेटल का है। ये चीज़ कंपनी ने मेटल की दी क्योंकि ये अप्रॉक्सीमेटली एक्सीडेंट में यही ठुकती है सबसे पहले। ये आपके रिफ्लेक्टर है जो सेफ्टी एमिशंस को कंप्लाई करते हैं। हैंडल में आपकी ग्रिप जो है ये आपको जिक्सर से जिक्सर से क्या जिक्सर की तरह ही है, जिक्सर की ही है हैंडल ग्रिप आपकी। और इसमें आपको ग्रैब हैंड भी दे दिया लास्ट में ताकि वाइब्रेशंस फील ना हो आपके। इसको पकड़ने में फील काफ़ी अच्छा आता है हैंडल को पकड़ने में इस ग्रिप पे। बाकी आपकी ये डीपर अप डाउन है, इंडिकेटर्स, हॉर्न, इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। ये आपका सेल्फ स्टार्ट बटन है जो ऑटोमेटिकली बैक हो जाता है स्टार्ट होने के बाद। प्लास्टिक क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, फिट और फिनिश भी काफ़ी अच्छी है। देखने में आपको लगता है कि यहाँ प्रीमियम स्कूटी है। तो क्वालिटी में कोई भी कमी नहीं की है। ये आपका बॉटल होल्डर है, आप यहाँ पे बॉटल रख सकते हो अपनी एक, और काफ़ी अच्छा स्पेस है ये भी। ये आपका चार्जर है, मोबाइल चार्ज कर सकते हो आप, अपना कोई भी डिवाइस चार्ज कर सकते हो जो है यूएसबी वाला। ये आपका हुक है एंड स्पेस काफ़ी अच्छा मिल जाता है आपको, फुट लेग स्पेस बहुत ही अच्छा स्पेस है access के हिसाब से, और access स्पेस के लिए वैसे भी जानी जाती है। और ये आपका हुक है। एक सेकंड मैं इसको क्लियर कर दूँ, साइड कर दूँ थोड़ा, फिर आपको दिखाता हूँ, सही से दिख नहीं रहा होगा आपको। um, एक सेकंड, हाँ, तो ये है आपका एक और हुक, इसमें आप अपना कोई भी सामान टांग सकते हो। ये नॉर्मली हमारे पुराने स्कूटर में ही आता है। ये आपका साइड पैनल, ये भी प्लास्टिक है। यहाँ पे आपको Suzuki Access 125 की ब्रांडिंग मिल जाएगी और ये भी क्रोम फिनिश में है पूरी कंप्लीट। ये आप ये आपका रियर फुटरेस्ट है और यहाँ पे आपका फिल्टर बॉक्स, ये आपका किक स्टार्ट, और आपको सेल्फ और किक दोनों ही ऑप्शन मिलते हैं गाड़ी में। ये आपका साइड स्टैंड, ये आपका मिड स्टैंड और बीच शॉकर आपको मिलते हैं, स्विंग आर्म शॉकर मिलते हैं गाड़ी में जो एडजस्टेबल नहीं है। टायर आपका रियर है 10 इंच का और टायर सेक्शन है आपका 90 बाई 100, मतलब काफ़ी ज़्यादा चौड़ा तो नहीं है बट अच्छी ग्रिप मिल जाएगी आपको, स्टेबिलिटी अच्छी मिल जाएगी गाड़ी पे। 90 बाई 100 सेक्शन का टायर है, ये आपको दिखा भी देता हूँ मैं लिखा हुआ। और अब बात करते हैं इसकी ग्रैब बार की। ग्रैब बार और ये सीट कुशनिंग, सीट कुशनिंग काफ़ी अच्छी कंपनी ने प्रोवाइड किया आपको। बाकी रियर में आपको पेट्रोल फिलर कैप मिलती है, वो भी क्रोम फिनिश में।
रियर से आपका लुक कुछ इस तरह का आता है स्कूटी का। तो ये भी प्लास्टिक की फिनिश में है। ये टेल लैंप आपका, ये इंडिकेटर अंदर से क्रोम सी लाइन जा रही है, क्रोम फिनिश है, आउटसाइड नहीं है, अंदर से क्रोम फिनिश है। suzuki की ब्रांडिंग मिल जाती है आपको। और नीचे ये आपका है नंबर प्लेट लाइट का सिस्टम। ये आपका रियर मडगार्ड जो आपके कीचड़ ना आने में मदद करता है, पीछे तो कीचड़ आने से बचाता है। अब बात करते हैं इस साइड की। इस साइड में भी आपको Suzuki Access 125 की ब्रांडिंग मिल जाएगी, इस स्पेशल एडिशन का स्टिकर मिल जाएगा, bs6 का स्टिकर मिल जाएगा और suzuki के परफॉर्मेंस का स्टिकर मिल जाएगा। साइलेंसर पे आपको क्रोम फिनिश मिलेगी पूरी पूरी, अप्रोक्सीमेटली पूरा साइलेंसर कवर है। कैटालिटिक कन्वर्टर जो bs6 की पहचान है वो आपका ये, आपको बहुत सारे लोग नहीं दिखा पाते तो मैं ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये आपका कैटालिटिक कन्वर्टर, ये आपका ऑयल लेवल चेकर है। और साइलेंसर से साउंड काफ़ी ठीक ठाक आता है। और ये आपका राइट साइड का फुटरेस्ट है। चाबी इस कंपनी ने कुछ इस तरह से बनाई है, मतलब अच्छी लगती है कि चाबी हाँ कुछ अच्छी पकड़ रहे हो आप, चाबी पकड़ने में अच्छी लगती है इसकी। शटर प्रूफ चाबी है, मतलब आप लॉक लगाने के बाद शटर लगा सकते हो, ये आपको दिख ही रहा होगा। मीटर की बात करूँ तो मीटर कंपनी ने कुछ नया बनाने की कोशिश की है। दो तरह से लाइट आती है, ब्लू हरा मिक्स होके थोड़ा येलो भी हो जाता है। तो ये परफॉर्मेंस पे डिपेंड करता है। ये टीवीएस की तरह नहीं कि आप इको में चल रहे हो तो ग्रीन रहेगी और आप स्पीड में हो तो लाल हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। बाकी आपको इधर इंडिकेशंस मिल जाती है, ये deeper down, malfunction, engine malfunction वगैरह। और इधर आपको इंडिकेटर टर्न और मेल फंक्शन अलर्ट मिल जाता है इधर आपको। और आपको जो डिस्प्ले है, इस डिस्प्ले में आपको स्ट्रिप मिल जाएगी, इंटरवल, ऑयल चेंज वगैरह, सर्विस वगैरह, और आपको इसमें टाइम भी देखने को मिलेगा। तो मीटर कंपनी ने काफ़ी अच्छा बनाने की कोशिश की है, ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। बस मीटर में यही था। तो मीटर काफ़ी अट्रैक्टिव कर दिया कंपनी ने देखने में। आ, अब बात करते हैं इसकी, इस एडिशन इस एडिशन में मेन जो होता है इसमें शीशे आपको क्रोम के मिलते हैं इसी एडिशन में, स्पेशल एडिशन में। बाकी अगर आप नॉर्मल एडिशन देखोगे, नॉर्मल access देखोगे तो उसमें आपको ब्लैक मिलेंगे, जैसे अपने नॉर्मल स्कूटर्स में आते हैं शीशे, ऐसे शीशे मिलेंगे जो कि प्लास्टिक ही फील कराते हैं, नॉट क्रोम. तो ये आपको क्रोम फिनिश वाले मिलते हैं। और बाकी गाड़ी का ओवरऑल लुक कुछ इस तरह का, फ्रंट हेडलाइट काफ़ी चंकी लगती है, काफ़ी स्टाइलिश लगती है एलईडी होने की वजह से। तो यहाँ पे तो लुकिंग में access ने बाजी मार ली। लुकिंग आपको यूथ को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करेगी, लेकिन एक्टिवा में आपको मेटल बॉडी मिलेगी, ये चीज़ एक प्लस पॉइंट एक्टिवा में। बाकी बात करते हैं इसके इंजन की, तो suzuki ने इसमें 124 सीसी का इंजन लगाया है, four stroke single cylinder air cooled, दो वाल्व वाला। बोर है इसमें बावन पॉइंट पचपन एम एम, स्ट्रोक है सत्तावन पॉइंट चार M M, B H P produce करता है ये इंजन आठ पॉइंट सात न्यूटन मीटर, आठ पॉइंट सात बी एच पी सड़सठ सौ पचास आर पी एम पर, दस न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करता है पचपन सौ आर पी एम पर। C V T automatic gear box है इसमें, और फ्यूल इंजेक्शन और कैटालिटिक कन्वर्टर तो है ही, क्योंकि bs6 नॉर्म्स है।
ग्राउंड क्लियरेंस है स्कूटर का एक सौ साठ एम एम। वेट कंपनी ने इसका कम से कम रखने की कोशिश की और इसका वेट एक सौ चार के जी है और इससे एफिशिएंसी भी बढ़ती है। इस टाइम वैसे भी इसकी टैगलाइन है कम पीता है, तो ये रियलिटी में कम पीता है। इसकी एवरेज इस टाइम पे Mileage पचास से पचपन होगी, फ्यूल इंजेक्शन की वजह से बढ़ गई है थोड़ी। उस टाइम पे फोर्टी फोर्टी फाइव होगी, बट इस टाइम पे फिफ्टी फिफ्टी फाइव की एवरेज ये देगी, Mileage देगी। कंपनी तो सिक्सटी फोर क्लेम कर रही है। पाँच लीटर का फ्यूल टैंक यहीं पे लगा हुआ है। बारह वोल्ट की मेंटेनेंस फ्री बैटरी भी इसमें आपको मिलती है। और कंपटीशन में काफ़ी आगे हो चुका है लुकिंग की वजह से। आगे का पोर्शन में आपको टायर मिलेगा ट्वेल्व इंच के नाइन्टी बाई नाइन्टी सेक्शन के टायर है आगे, और एक सौ साठ एम एम की डिस्क प्लेट है। और निफिन का सिंगल पिस्टन कैलिपर मिलेगा आपको, और ये रिफ्लेक्टर मिलेंगे आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन पे, आगे टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा आपको। और ये बूट स्पेस का, बूट स्पेस क्या है, वो लेग स्पेस काफ़ी अच्छा मिलता है स्कूटी में। ओवरऑल लुकिंग स्कूटी की काफ़ी अच्छी है, काफ़ी अपीलिंग है, यूथ को अपनी तरफ काफ़ी अट्रैक्ट करती है। और सीट खोल के मैं आपको दिखाता हूँ। अब इसकी सीट में आपको इक्कीस लीटर का, इक्कीस पॉइंट आठ लीटर का बूस्ट, बूट स्पेस मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा है अपने सेगमेंट के हिसाब से, इसके सेगमेंट के हिसाब से। बाकी आपको टूल किट वगैरह मिलती है अंदर, और कुछ भी खास नहीं। आप एक फुल साइज़ का हेलमेट इसमें आराम से रख सकते हो, इतनी जगह इसमें आराम से, और थोड़ी बहुत जगह बच भी जाती है। इसको खोलने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बेसिकली चाबी को हल्का सा डाउन करना है और ये ओपन हो जाएगा आपका। काफ़ी ईजिली आप इसको पुश करोगे, आपका पीछे का लॉक खुल जाएगा। तो ये थी overall looking, performance, average. Top speed, top speed की बात करूँ तो ये 95 की Top Speed गेन करती है Suzuki Access 125। Zero to sixty ये सात पॉइंट तीन सेकेंड में, सात पॉइंट तीन सेकेंड में कवर कर लेती है। अब इसमें कलर अवेलेबल है आपका red, matte red, metallic matte, dark greenish blue, metallic matte black, pearl mirage white, और इस स्टैंडर्ड में भी ये कलर अवेलेबल है, पियर मिराज वाइट। ये है आपका पर्ल suzuki डीप ब्लू, ये कलर है आपका। और ये आपका है metallic matte fibron grey, I am sorry pearl mirage white. तो ये कलर सब इसमें अवेलेबल है, कलर सारे अवेलेबल हो जाएंगे आपको रोहिणी suzuki पे, कलर की कोई प्रॉब्लम नहीं है। कलर काफ़ी मेरे को ये वाला बेस्ट लगा, इसलिए मैंने इसी का रिव्यू दिया है। तो बाकी एक्टिवा 125 से इसका तगड़ा कंपटीशन है, टी वी एस एनटॉर्क से इसका काफ़ी कंपटीशन है इस मामले में। एक सौ पच्चीस सीसी सेगमेंट में जो भी स्कूटी है अपनी एक्टिवा 125 एनटॉर्क, इनसे काफ़ी तगड़ा कंपटीशन है इसका।
तो देखते हैं कि कैसे बाजी मारता है या नहीं मारता है, क्योंकि जो बात मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू रखूँगा तो मेरे को काफ़ी अच्छा अट्रैक्टिव लुक लगा यूथ के हिसाब से। अंकलों को हो सकता है उतनी ज़्यादा पसंद आए, अंकल को ज़्यादा एक्टिवा बहुत पसंद आती है, तो यूथ स्टाइल ज़्यादा अपील करता है ये स्कूटर। access का Suzuki Access ड्रम वेरिएंट है जिसमें आपको रिम मिलेंगे, उसका प्राइस है एक्स शोरूम अड़सठ हज़ार आठ सौ। access का ड्रम वेरिएंट जिसमें एलॉय व्हील है उसका प्राइस है सत्तर हज़ार आठ सौ। access का ड्रम एलॉय व्हील वेरिएंट जिसमें डिस्क है इकहत्तर हज़ार सात सौ उसका प्राइस है। access का स्पेशल एडिशन ड्रम वाला वेरिएंट एलॉय व्हील होगा बहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये और access का स्पेशल एडिशन डिस्क वाला वेरिएंट तिहत्तर हज़ार चार सौ। कीमतें थोड़ी बढ़ाई है कंपनी ने bs6 नॉर्म्स के बाद।
Guys, if you enjoyed the video please press the like button, comment, share and subscribe my YouTube channel. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। मैं कभी भी स्टार्टिंग में नहीं बोलता लाइक कमेंट शेयर करने के लिए, क्योंकि मुझे पता है जब तक आपको वीडियो अच्छी नहीं लगेगी आप मेरा किसी का भी चैनल सब्सक्राइब नहीं करोगे। सो प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो and try to achieve your achievements. Hit hard, hit often. Guys, if you want test drive of any Suzuki vehicle so you can visit Mangol Puri ROHINI SUZUKI. अगर आपको किसी भी बाइक या स्कूटी की टेस्ट ड्राइव चाहिए तो आप Mangol Puri ROHINI SUZUKI पे विजिट कर सकते हो। अगर आपको पसंद आए तो आप ले भी सकते हो। मैंने डिस्क्रिप्शन में एड्रेस और नंबर दे दिया है शोरूम का, so you can easily visit, आपको प्रॉब्लम नहीं होगी शोरूम पहुंचने में।